P M F B Y के तहत एक साल में बावन लाख से अधिक किसानों को मिला पैसा। जाने आप कैसे ले सकते हैं इस योजना का लाभ।
आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वो फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।
P M F B Y के तहत एक साल में बावन लाख से अधिक किसानों को मिला पैसा। जाने आप कैसे ले सकते हैं इस योजना का लाभ। दो हज़ार अठारह उन्नीस के आंकड़ों के मुताबिक बावन लाख इकतालीस हजार दो सौ अड़सठ किसानों को फसल बीमा योजना का बीमा क्लेम का भुगतान किया जा चुका है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel D K two news में। नई दिल्ली। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत एक साल में बावन लाख से अधिक किसानों का पैसा मिला है। दो हज़ार अठारह उन्नीस के आंकड़ों के मुताबिक बावन लाख इकतालीस हजार दो सौ अड़सठ किसानों को फसल पर कराए गए बीमा के क्लेम का भुगतान किया जा चुका है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत प्राकृतिक आपदा से होने वाले नुकसान पर आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। इस योजना की शुरुआत तेरह जनवरी दो हज़ार सोलह को हुई थी। इसके तहत हर साल में पाँच पॉइंट पाँच करोड़ आवेदन आते हैं। अतः प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत नब्बे हजार करोड़ रुपए के दावों को भुगतान किया जा चुका है। अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको आवेदन करना होगा। किसान ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से आवेदन कर सकते हैं। राज्य सरकारें रबी और खरीफ सीजन में पीएम फसल बीमा योजना का विज्ञापन भी जारी करती है। सबसे अच्छी बात यह है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को स्वैच्छिक कर दिया गया है। क्या है ये योजना? प्राकृतिक आपदा जैसे कीट और रोगों के परिणाम स्वरूप अधिसूचित फसल में से किसी भी विफलता की स्थिति में किसानों को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। कृषि में किसानों को सतत प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए उनकी आय को स्थायित्व देना, किसानों को कृषि में इनोवेशन और आधुनिक पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना, कृषि क्षेत्र में ऋण के प्रवाह को सुनिश्चित करना। कहाँ से मिलेगा P M F B Y का फॉर्म? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए आप बैंक जाकर फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं। फसल बीमा का फॉर्म ऑनलाइन भी उपलब्ध है, जिसे आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की आधिकारिक website H T T P P M F B Y dot government dot in से प्राप्त कर सकते हैं। किन डॉक्यूमेंट की होगी जरूरत? बीमा लेने वाले व्यक्ति की फोटो, बीमा लेने वाले व्यक्ति का पहचान पत्र, इसके लिए Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter I D card और पासपोर्ट में से कोई एक दे सकते हैं। एड्रेस प्रूफ के तौर पर इसके लिए Aadhaar card, driving licence, voter I D card और पासपोर्ट में से एक दे सकते हैं। खेत के कागजात, खेत में बुआई की गई फसल का सबूत, इसके लिए आप पटवारी, सरपंच और प्रधान आदि से लिखवा सकते हैं। बीमा का पैसा सीधे आपके अकाउंट में आएगा। जिस खाते में पैसा आना है उसका कैंसल चेक भी जमा करवाना होगा। इन बातों का रखें ध्यान। हाल में ही करीब नौ लाख तीस हजार किसानों को बीमा क्लेम रद्द कर दिया गया है। ऐसे में जब आप बीमा के लिए रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, वरना प्रीमियम देने के बाद भी आप बीमा क्लेम की राशि नहीं ले पाएंगे। अगर बड़े पैमाने पर प्राकृतिक आपदाएं आती है तो ऐसी स्थिति में फसल नुकसान के दावों की सूचना दायर करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन ओलावृष्टि, भूस्खलन, अतिवृष्टि, बादल फटने, प्राकृतिक आपदा और प्राकृतिक आग लगने और बेमौसम बारिश, सामान्य से अधिक बारिश होने के कारण फसल की कटाई के बाद हुए नुकसान की गणना बीमित खेत के आधार पर की जाती है।
इसलिए किसानों को इस संबंध में बीमा कंपनी को सूचित करना होता है। इसके अलावा देर से सूचना देने पर क्लेम का भुगतान नहीं किया जाएगा। pm fasal bima Yojana दो हज़ार इक्कीस के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें? सबसे पहले आपको इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट पर चले जाना होगा। इस योजना की आधिकारिक वेबसाइट है H T T P S P M F B Y dot government dot in. यहाँ पर जाने के बाद आपको साइड में फार्मर कॉर्नर का विकल्प दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस विकल्प पर क्लिक करने के बाद आपके सामने लॉग इन फॉर फार्मर और दूसरा गेस्ट फार्मर दो विकल्प दिखाई देंगे। इसमें से आपको लॉग इन फॉर फार्मर के विकल्प पर क्लिक करना होगा। इस विकल्प पर क्लिक करने के बाद आपके सामने मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड आ जाएगा। आपको इसमें मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड डालना होगा। मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड डालने के बाद P M F B Y का फॉर्म खुलकर सामने आ जाएगा। इसमें किसान को सबसे पहले व्यक्तिगत जानकारी देनी होगी। उसके बाद किसान को अपने रहने के स्थान के बारे में जानकारी देनी होगी। फिर किसान को अपनी I D select करनी होगी। फिर उसको बैंक से संबंधित जानकारी देनी होगी। अंत में उसे कैप्चा कोड डालकर क्रिएट यूजर के विकल्प पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार आपका P M F B Y के तहत ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा। pm fasal bima Yojana दो हज़ार इक्कीस को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि आने वाली वीडियो में हम इस योजना से संबंधित आपको और विस्तार से जानकारी दे सके।
अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप सभी जगह। और हमारी लेटेस्ट वीडियो जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं।